नमस्कार दोस्तों, Kitchen of Bhartiya Jayeka Kavita ki rasoi में आपका स्वागत है। क्या कभी आपने बनाई है इस तरीके से launki ki sabji? तो आप इस recipe को पूरा देखिए और इस तरीके से launki ki sabji को बनाइए। तो आइए इस recipe को हम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम एक लौकी लेंगे। ये बिल्कुल नरम होनी चाहिए। इस तरीके से हम इसको नाखून लगाकर देखेंगे, बिल्कुल सॉफ्ट है, आसानी से नाखून लग गया है। अब इसको हम छील लेंगे। इस प्रकार से हमने पूरी लौकी छील ली है। अब इसके आगे और पीछे के दोनों साइड के पार्ट अलग कर देंगे। अब एक मिक्सिंग बाउल लेंगे, उसमें इस तरीके से लौकी के गोल गोल आधा इंची से पौन इंची के करीब टुकड़े करेंगे। इसी तरीके से हमें गोल गोल काटनी है। अब इसमें हम वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, वन टीस्पून इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे। और थोड़ा सा इसमें नमक ऐड करेंगे। अब इसको हम इस तरीके से मिक्स कर लेंगे जिससे इसके सभी स्लाइसों पर मसाला अच्छे से लग जाए। इसको टॉस करेंगे जिससे ये मसाला बहुत अच्छे से सभी पर लग जाएगा। अब इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट करने रख देंगे। अब एक कढ़ाई हमने गर्म करने के लिए रख दी है, उसमें वन टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। 10 मिनट बाद देखते हैं कि ये हमारे काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं।
अब इसमें हम टू टेबल स्पून बेसन लेंगे और इसको थोड़ा थोड़ा करके इसके ऊपर इस तरीके से डालेंगे और इसको टॉस करेंगे, जिससे बेसन हमारी सभी स्लाइसों पर लग जाएगा। इसी तरीके से हम इस पर बेसन लगाएंगे। इसको लगाना बहुत आसान है, बहुत आसानी से बेसन पर लगाया जा सकता है। अब एक फ्राई पैन लेंगे, इसमें हम वन टीस्पून ऑयल ऐड करेंगे। इसको हम चारों साइड फैला देंगे। अब इसमें हम ऑयल गर्म होने के बाद इसमें एक एक स्लाइस को लेंगे और इसमें फ्राई पैन में इस तरीके से लगा देंगे। इनको हमें शैलो फ्राई करना है। इनको हम कुछ देर के लिए ढक देंगे। जब तक हमारा ऑयल गर्म हो गया है, हम इसमें थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे, वन टीस्पून जीरा ऐड करेंगे, एक दालचीनी का टुकड़ा ऐड करेंगे और एक इसमें बड़ी वाली इलायची ऐड करेंगे। तब ये जीरा अच्छे से चटक जाएगा। तब हम इसमें एक हरी मिर्च कटी हुई ऐड करेंगे। अब इसमें हम दो फाइन चॉप करी हुई प्याज ऐड करेंगे। इसको हम सौटे करेंगे। इसे हमें डार्क ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा सॉफ्ट करना है। जब ये ट्रांसपेरेंट दिखाई देने लगेंगे तब इसमें हम हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, वन टीस्पून धनिया पाउडर ऐड करेंगे और हाफ टी स्पून इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और इसको मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम हमें बिल्कुल कम रखनी है, वरना हमारा मसाला जल जाएगा। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे।
अब इसको हम चलाते हुए भूनेंगे। जब तक हम इसको खोल कर देखते हैं कि हमारी स्लाइस कैसी हैं। अब इन्हें हम पलट कर देखेंगे। ये देखिए, गोल्डन ब्राउन कलर के हो गए हैं। इस प्रकार हम सभी को पलट देंगे। अब इसको दूसरी तरफ से गोल्डन कलर आने देंगे। अब इसको ढक कर नहीं पकाएंगे। अब हम इसमें अपना मसाला देखते हैं। मसाला हमारा हो गया है। इसमें टू टीस्पून दही ऐड करेंगे और इसको जल्दी जल्दी से हम मिक्स करेंगे, वरना दही फट जाएगा। गैस की फ्लेम कम रखेंगे। इस प्रकार हमारा मसाला हो गया है। अब इसमें हम फोर हमने टमाटर बारीक चॉप कर लिए थे, वो इसमें ऐड करेंगे और इसको मिक्स कर देंगे। अब इस समय पर हम इसमें नमक ऐड करेंगे, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। अब इसको हम ढक देंगे जिससे हमारे टमाटर सॉफ्ट हो जाएं। अब इसको हम दूसरी तरफ से भी हमने अलट पलट कर लिया था। ये हमारे गोल्डन कलर के हो गए हैं। अब इनको हम निकाल लेते हैं। ये देखिए मसाला हमारा अच्छे से हो गया है। इसमें हम हाफ ग्लास पानी ऐड करेंगे। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें उबाली भी आ गई है। अब इसमें अपने जो स्लाइस थे वो इसमें ऐड कर देंगे और इसको हम टॉस कर देंगे। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको नई नई recipe की वीडियो मिलती रहे। अब इसको हम ढक कर 10 से 15 मिनट इनको पकाएंगे, जिससे ये हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। अब इन्हें हम खोल कर देखते हैं। देखिए कितने अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं। अगर नहीं हुए हों तो इनको पाँच मिनट के लिए ढक कर और पकने दीजिए। इस प्रकार से ये पक गए हैं। तो अब इसमें हम एक चम्मच कसूरी मेथी हाथ से क्रश करके ऐड कर देंगे और इसको भी इसमें मिक्स कर देंगे। इसके डालने से इसका फ्लेवर और अच्छा आने लगेगा। इस प्रकार से हमारे launki ki sabji बनकर तैयार है। क्या कभी आपने इस प्रकार से launki ki sabji बनाई है? अगर नहीं बनाई है तो इस प्रकार से आप launki ki sabji ज़रूर बनाइए, ये सभी बहुत पसंद करेंगे।
ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching.